Daily Current News में अभी की खबर है, brahmos missile के उन्नत संस्करण का सफल परीक्षण। हाल ही में भारतीय वायुसेना ने Brahmos Air लॉन्च missile के उन्नत संस्करण का सफल परीक्षण किया। यह मिसाइल करीब 400 किलोमीटर की रेंज में किसी भी लक्ष्य को मार गिराने में सक्षम है। इस मिसाइल को S U thirty M K I लड़ाकू विमान से दागा गया और इसने बंगाल की खाड़ी में सटीक लक्ष्य पर प्रहार किया। गौरतलब है कि यह मिसाइल के एयर लॉन्च के एंटीशिप संस्करण का परीक्षण था। इस परीक्षण के साथ वायुसेना ने S U thirty M K I लड़ाकू विमान से लंबी दूरी पर जमीन या समुद्री लक्ष्य पर सटीक हमले करने में महत्वपूर्ण क्षमता वृद्धि हासिल कर ली है। माना जा रहा है यह क्षमता वायुसेना को रणनीतिक रूप से मजबूत करेगी और भविष्य में युद्ध की स्थिति में दुश्मन देश पर हमला करने में अधिक प्रभावी होगी। चलिए जानते हैं brahmos missile के बारे में। इस मिसाइल को ब्रह्मोस एरोस्पेस के द्वारा विकसित किया गया है, जो कि भारत और रूस का एक संयुक्त उपक्रम है। इसका नाम भारत की ब्रह्मपुत्र नदी और रूस की मॉस्कोवा नदी के नाम पर रखा गया है। इसकी मारक क्षमता 290 किलोमीटर है और मैक 2.8 गति के साथ यह विश्व की सबसे तीव्र गति की सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है। दो चरणों वाली इस मिसाइल के पहले चरण में ठोस प्रणोदक इंजन का प्रयोग किया जाता है, जबकि दूसरे चरण में तरल रैमजेट इंजन का प्रयोग किया जाता है। ये मिसाइल दागो और भूल जाओ यानी फायर और फॉरगेट के सिद्धांत पर कार्य करती है। इसका मतलब यह है कि एक बार लॉन्च करने के बाद इसे मार्गदर्शन की जरूरत नहीं होती है।